लेफ्ट टू राइट रोटेशन इस रोटेशन का यूज तब किया जाता है जब कोई न्यू नोट पायो नोट के लेफ्ट चाइल के राइट सब ट्री में लिंक होता है इस रोटेशन के लिए फर्स्ट हम राइट टू राइट टू राइट रोटेशन का यूज करेंगे देन लेफ्ट टू लेफ्ट रोटेशन का यूज करेंगे इसके लिए भी कुछ स्केप्स का यूज किया जाता है तो फर्स्ट क्या है इसमें पहले हम क्या करेंगे पहले र राइट टू राइट रोटेशन करेंगे और सेकेंड लेफ्ट टू लेफ्ट रोटेशन करेंगे अब इसके लिए कुछ स्टेप्स ही उसकी जाती है पहली है राइट टू राइट रोटेशन को प्रफॉर्म किया जाता है राइट टू राइट रोटेशन कहां से प्रफॉर्म किया जाहेगा इसमें भी फ्रस्ट क्या है पाइवोट के लेफ्ट चाइल्ड इसे लेफ्ट चाइल्ड है अपने पास बी ठीक बी के राइट चाइल्ड राइट चाइल्ड का लेफ्ट चाइल्ड राइट चाइल्ड का लेफ्ट चाइल्ड पायोड के लेफ्ट के राइट से लिंक किया जाता है अपने राइट चाइल्ड का लेफ्ट चाइल्ड हो जाता है अपने राइट चाइल्ड का लेफ्ट ज़्ट्ग लेफ्ट लेफ्ट रोटेशन करेंगे तो लेफ्ट लेल्ड रोटेशन एं एलल रोटेशन एलल रोटेशन पाइवोर नोट से परफॉर्म किया जाता है ठीक है इसमें फास्ट क्या आएगा पाइवोर नोट की लेफ्ट चाइल्ड के राइट को पाइवोर पाइवोर के लेफ्ट से लिंक किया जाता है इसको एक्जाम्पल में सही तरीके से देखेंगे पाइवोर अपने लेफ्ट चाइल्ड का राइट चाइल्ड हो जाता है ठीक यह दो रोल है अब हम इसको एक्जाम्पल पर एप्लाए करेंगे एक्जाम्पल हमें पास इसका ही उसकी यह दो बनने बी का अपने एक्जाम्पल यह जाता है कि इसका बैलेंस फेक्टर बैलेंस फेक्टर में पहले भी आपको बताया था कैसे इकालना है इसे इसका लेवल 0 1 2 3 ठीक है 3 प्लस 1 क्या हो जाएगा अपने बैस 4 फिर 0 1 2 2 प्लस 1 2 प्लस 1 3 तो 4 मैनस 3 क्या हो गया 1 इसका बैलेंस फेक्टर 1 यह क्या है लेवल है प्लस 1 हाइट इक्वल्स टू होता है लेवन प्लस 1 और बैलेंस फेक्टर इक्वल्स टू होता है हाइट अफ लेफ सब्ट्री मैनस हाइट अफ राइट सब्ट्री इसका 1 हागया इसका इसका 1, इसका 0, 0, 0, 0, 0, minus 1, 0, अब हमें इसमें इंसर्ट करेंगे N, इंसर्ट किया N, B, H, C, D, E, F, G, N इंसर्ट करेंगे लेफ्ट टो लेफ्ट रोटेशन कब होता है जब पायोड नोट के लेफ्ट चाइल के राइट सब्ट्री में न्यू डोड इंसर्ट होता है अब इसका सबका बैलेंस फेक्टर फी निकालेंगे इसका क्या हो जाएगा इसके हिजाब से 0, 1, 2, 3, 3, plus 1, मतलम 4, minus 0, 1, 2, 3, 4, 4, plus 1, 5, minus 0, 1, 2, 2, plus 1, 3, minus, equals to 2 इसका बैलेंस फेक्टर हो गया 2, 3, 5, लेवल क्या होती है जो सबसे लंबा पात होता है यह सबसे लंबा है तो यह इसका लेवल हो गया 0, 1, 2, 3, 4, यहां से भी आप देखेंगे 0, 1, 2, 3, 4, और यह फिफ्ट लोग के लेवल पे तो 5, minus 3, equals to 2, तो अब इसका क्या है, minus 1 इसी तरह सब के निकाल लेंगे हम 0, 0, 0, minus 1, minus 1, minus 1, 0, तो अब पाइवोड नोट के इसे निकलता है जब बैलेंस फेक्टर 1 से 2 हो जाता है या minus 1 से minus 2 हो जाता है, तो वो उसका पाइवोड नोट होगा, तो यह हमारा पाइवोड नोट है, ठीक, पाइवोड नोट, अब हम इस पर अप्लाए करेंगे, rule ठीक rule first rule first क्या है पहले R-Rotation करेंगे तो R-Rotation कहां से pivot note के left child पर perform हुगा यहां पर perform हुगा ठीके तो first क्या है मैं पास कि pivot note pivot note के left child ठीके क्या था कि पायोड नोड के left child का right child का left पायोड नोड के यह जो है वो पायोड नोड के left के राइट में लिंक हो जाएगा मतलब यह कैसा हो जाएगा बी जो है इसके right में F लिंक हो जाएगा ठीक है फिर क्या है B एक बाकी ये तो as it is रहेगा ये C और ये हो गया E और second क्या है मैं पास second है B अपने right child का left child हो जाता है ठीक है B अपने right child का left child हो जाता है ठीक बी तो B अपने right child का मतलब इसका left child हो जायागा तो ये मापने पास हो जाएकर B ये हो गया A ये D का हो गया G और ये हो गया N H और I ठीक है ये first rule apply करने के पास हमाँ पास ये आएगा अब हम second rule apply करेंगे रूल रोटेशन रोटेशन सेकेंड सेकंड रोटेशन अप्लाए करेंगे तो इसमें क्या है कि पायोड नोड के left child के right child को पायोड के left से लिंक किया रहता है तो ये अपना पायोड नोड है तो पायोड नोड के left child के right के right को इसको पायोड के left से लिंक किया जाएगा ठीक है तो हमाँ आपस क्या हो जाएगा यहाँ पे यह है अगर A तो इसके left से हम इसको लिंक कर देंगा तो यह जाएगा G यह हो जाएगा N ठीक यह हो गया फिर बाकि एक की साथ वाले यह जो है यह जो है यह से एज़िटी जाएगा ठीक अब सेकेंड के हमाँ पास कि पायोड अपने left child का right child हो जाता है तो पायोड पायोड अपने left child का right child हो जाता है मतलब यह हो जाएगा D का right child बाकि as it is आजाएगा इसका क्या है यहाँ B F C और यह जाएगा E ठीक है यह हमारा second rotation अप्लाइ करने की बाद यह हो गया left to right rotation आप इसका balance factor भी check कर सकते हैं तो इसका हो जाएगा 0 1 1 0 0 1-1 इसको जाएगा 0 इसको जाएगा 0 इसको जाएगा 0 यह हो गया अब हम देखेंगे fourth right to right rotation ठीक है right to right rotation इसमें यह rotation तब किया जाता है जबकि new node pivot node के right child के left सब्क्री पर लिंक किया जाता है इस rotation के लिए सबसे पहले pivot pivot के left child से left to left rotation परफर्म किया जाता है और pivot node से right to right rotation परफर्म किया जाता है क्या होता है इसमें सबसे पहले pivot node के right child से L rotation परफर्म किया जाता है and then pivot node से rr rotation परफर्म किया जाता है तो इसके लिए भी steps है step one है left to left rotation पहले जाता है तो इसमें फिर्स्ट का है पाइवोट के राइट चाइल्ड के लेफ्ट के लेफ्ट के राइट चाइल्ड को पाइवोट के राइट चाइल्ड के लेफ्ट पर लिंक किया जाता है पाइवोट के राइट चाइल्ड राइट चाइल्ड के लेफ्ट चाइल्ड के सेकंड है पाइवोर्ड नोर्ड का राइट अपने लेफ्ट चाइल्ड का राइट चाइल्ड हो जाता है सेकंड क्या है सेकंड हम परफॉर्ण करेंगे पाइवोर्ड नोर्ड पे राइट टू राइट रोटेशन इसमें भी फर्स्ट है पाइवोर्ड के राइट के लेफ्ट को पाइवोर्ड के राइट से लिंक किया जाता है ठीक है और सेकंड वन है पाइवोर्ड अपने राइट चाइल्ड का लेफ्ट चाइल्ड हो जाता है ठीक है अब यह रूल हम एक्जामपल पर अप्लाइ करेंगे ए रोटेशन तो हमार पास एक्जामपल है हम वही वाला एक्जामपल लेंगे जैसे यह ए यह हम लेले पी पी इधार ए ठीक है अब इसका बैलेंस फैक्टर हम चेक करेंगे अब हम इंसर्ट करेंगे इसमें एन ठीक इंसर्ट किया तो यह क्या होगे मपास इंसर्ट हुआ है एन यहां ठीक है अब हम इसका balance factor चेक करेंगे इसका है माइप पास minus 2 1, 0, 1, 1, 0, 1, minus 1, 0 इसका minus 1 से minus 2 हो गया तो यह हमारा क्या हो गया अब हम इस पर first step apply करेंगे तो पहले हम LL rotation करेंगे तो इसमें क्या है पाइवर्ड नोड पाइवर्ड नोड यह पाइवर्ड नोड के right child के left के right child को avere पाइवर्ड को पाइवर्ड के पाइवर्ड नोड हम आपस है पाइवर्ड के right child पाइवोट के राइट चाइड मतलब बी, बी राइट चाइड के लेफ्ट में, लेफ्ट पर लिंक किया जाता है, इसके लेफ्ट में हम लिंक कर देंगे, तो यह हो जाएगा, पाइवोट के राइट चाइड के लेफ्ट, यह लेफ्ट के राइट को पाइवोट के राइट चाइड मतलब बी, यह हमें पास बी, बी के लेफ्ट में लिंक कर देंगे, ठीक, अब सेकेंड क्या है, कि पायोड नोड का राइट अपने लेफ्ट इसका, लेफ्ट का राइट चाइड हो जाएगा, मतलब यह क्या हो जाएगा, बी, सी का राइट चाइड, ठीक, बाकी, एज इस यहाँ आजएगा, ठीक, यह हो गया, फर्स्ट स्टेप, अब सेकेंड क्या है, आरा रोटेशन करेंगे, राइट तो राइट रोटेशन तो वह पायोड नोड से करेंगे, तो पायोड नोड के राइट, इसके राइट के लेफ्ट को, इसको, पायोड नोड का राइट से लिंक कर देंगे, तो इसके राइट से लिंक कर देंगे, पी के, तो यह क्या हो जाएगा माँ पास, पी के, पी के, राइट में जाएगा ए, और यह जाएगा एन, ठीक, फिर क्या है, पायोड अपने राइट चाइड, पायोड अपने राइट चाइड का लेफ्ट चाइड हो जाएगा, ठीक तो यह हो जाएगा इसका left बाकी as it is हो जाएगा यहां पर आ जाएगा B D G यह दोर से लिंग था F यह था A और यह है H यह क्या हो जाएगा after second step यह अब इसका हम balance factor चेक कर ले इसका हो जाएगा 0, 1, 2, 3, 3, 3, plus 1 मतलब 4, minus 3, 4, 0 इसका 0, तिक इसका 0, 1 इसका 0, इसका भी 0 इसका भी 0 इसका हो जाएगा इसका सुर्य हम इसका इसकी यह ता इसके लेफट में था है no इसका भी 0 हो जाएगा जाएगा balanced, balance, height balance tree, यह हो गया हमारे 4 rotation, left to left rotation, right to right rotation हो गया, left to right rotation हो गया, right to left rotation हो गया, यह था insertion, अब हम देखिंगे next, deletion of, deletion operation of the avial tree, जाएगा बनाइब जाएगा तके र राय देख्ड़् आग